Welcome to Tez Education. साथियों, जेल प्रहरी, फॉरेस्ट गार्ड और क्षेत्र रक्षक भर्ती परीक्षा की तैयारी के लिए आपको हम रोजाना वीडियो उपलब्ध करा रहे हैं। साथियों, जो लोग नए हैं वो चैनल सब्सक्राइब करें और यह हमारा एमपी जीके का पहला भाग है साथियों, पहला वीडियो है। पूरा सिलेबस आपको हम कवर कराएंगे, चलेगा। सबसे पहले मैं आपको बता दूं, हमारी हर क्लास का पीडीएफ प्राप्त करने के लिए आप हमारा ऐप डाउनलोड करें Tez Education, और साथ ही साथ यहाँ पर आपको साथियों मिलने वाला है पीडीएफ आपको मिलेंगे यहाँ पर, और आपको यहाँ पर फ्री प्रैक्टिस के लिए टेस्ट भी मिलने वाले हैं। सबसे पहला प्रश्न है कि वर्ष 2013 में मध्य प्रदेश के कौन से जिले में आधुनिक वेधशाला स्थापित की गई थी? बहुत प्यारा प्रश्न बनता है, तो आप हमेशा याद रखना कि जो आधुनिक वेधशाला है साथियों ये हमारी स्थापित की गई आपके कहां पर साथियों? आपके उज्जैन में स्थापित की गई आधुनिक वेधशाला। कहां पर? उज्जैन में आधुनिक वेधशाला स्थापित की गई। अगला प्रश्न बनता है आपका कि मध्य प्रदेश में सर्वाधिक वर्षा कौन सी शाखा से होती है? बताइएगा। मध्य प्रदेश में जो सर्वाधिक वर्षा है निम्नलिखित में से कौन सी शाखा से होती है? तो आप याद रखना कि मध्य प्रदेश में सर्वाधिक वर्षा साथियों होती है आपकी बंगाल की खाड़ी शाखा से। कौन सी शाखा से? बंगाल की खाड़ी शाखा से सर्वाधिक वर्षा होती है। प्रश्न बनता है निम्नलिखित में से कौन सी रेखा है जो मध्य प्रदेश में जल विभाजक रेखा कहलाती है? तो आप हमेशा याद रखना कि जल विभाजक रेखा साथियों 75 सेंटीमीटर वर्षा रेखा को कहते हैं। किसको? 75 सेंटीमीटर वर्षा रेखा को कहते हैं। आपको एक चीज और याद रखनी है कि मध्य प्रदेश में जो औसत वर्षा है साथियों, औसत वर्षा वो कितनी होती है? तो आप याद रखना 112 सेंटीमीटर साथियों मध्य प्रदेश में औसत वर्षा होती है। और मध्य प्रदेश में न्यूनतम वर्षा कितनी होती है भाई? न्यूनतम वर्षा तो आप याद रखना मध्य प्रदेश में न्यूनतम वर्षा जो है साथियों वो 55 सेंटीमीटर होती है। कहां पर होती है भाई 55 सेंटीमीटर? आपके भिंड जिले के गोहद में होती है भाई। कहां पर? भिंड जिले के गोहद में होती है। अगर आपको पता है तो बताइए सर्वाधिक वर्षा कहां पर होती है, ठीक है, और कितनी होती है। प्रश्न बनता है आपका अगला कि मध्य प्रदेश किस प्रकार की जलवायु वाला प्रदेश है? तो आप हमेशा याद रखना कि हमारा जो मध्य प्रदेश है ना साथियों, यह हमारा उष्णकटिबंधीय मानसूनी जलवायु वाला प्रदेश है। कैसा है? उष्णकटिबंधीय मानसूनी जलवायु वाला प्रदेश है। नेक्स्ट प्रश्न है कि मध्य प्रदेश की जलवायु को उष्णकटिबंधीय स्वरूप प्रदान करने के लिए कौन सा कारक उत्तरदायी रहता है? तो आप हमेशा याद रखना कि मध्य प्रदेश की जलवायु को उष्णकटिबंधीय स्वरूप कर्क रेखा के कारण मिलता है। और आपको ये याद रखना है कर्क रेखा साथियों चौदह जिलों से गुजरती है। मध्य प्रदेश के चौदह जिलों से जो है गुजरती है भाई कर्क रेखा। ये प्रश्न बहुत ज्यादा पूछा गया है, कई बार पूछा है, चौदह जिलों से होकर गुजरती है साथियों कर्क रेखा। ठीक है, अगला प्रश्न बनता है आपका कि मध्य प्रदेश की जलवायु के अनुसार भाई प्रदेश में कितनी ऋतुएं पाई जाती हैं? तो ये तो बच्चे बच्चों को पता होगा कि मध्य प्रदेश में साथियों कुल कितनी तीन ऋतुएं पाई जाती हैं। कौन कौन सी भैया? ये मध्य प्रदेश की जलवायु के अनुसार है। सबसे पहले आपकी ग्रीष्म, गर्मी के बाद कौन आता है भाई? गर्म, गर्मी के बाद वर्षा ऋतु, वर्षा के बाद कौन आता है साथियों? आपकी शीत ऋतु आती है। तो ये तीन ऋतुएं जो है पाई जाती हैं। अगला प्रश्न बनता है कि जलवायु के आधार पर मध्य प्रदेश को कितने भागों में बांटा गया है। ऐसे ऐसे आसान प्रश्न पूछ लेता है, तो आप याद रखना जलवायु के आधार पर साथियों मध्य प्रदेश को कुल चार भागों में बांटा गया। कितने साथियों? चार भागों में बांटा गया है। अगला प्रश्न आपका कि किस क्षेत्र में गर्मी ऋतु में अत्यधिक गर्मी और सर्दियों में साथियों साधारण ठंड पड़ती है? तो आप याद रखिएगा कि नर्मदा की घाटी में गर्मियों में तो बहुत ज्यादा गर्मी पड़ती है और सर्दियों में साथियों क्या है, साधारण सी ठंड पड़ती है। आपको यह ज्ञात होना चाहिए कि मालवा के पठार को साथियों क्या कहा जाता है, सम जलवायु वाला क्षेत्र कहा जाता है। क्या कहा जाता है? सम जलवायु वाला क्षेत्र। देखो प्रश्न वही है कि सम जलवायु किस क्षेत्र की जलवायु को कहते हैं, तो आप याद रखना मालवा का पठार, जी हाँ मालवा का पठार यहाँ की जलवायु को सम जलवायु वाला क्षेत्र कहते हैं भाई, ठीक है। मालवा के पठार की जलवायु कैसी है? सम जलवायु होती है। प्रश्न है आपका कि मध्य प्रदेश में ऋतुओं को और किन नामों से जाना जाता है, अन्य किन नामों से जाना जाता है, तो आसान है, आप याद रखना कि मध्य प्रदेश में ऋतुओं को साथियों युनाला, चौमासा, सियाला इन सभी नामों से जाना जाता है। देखिए ये तो सबको पता है कि वर्षा ऋतु को साथियों क्या कहते हैं, वर्षा ऋतु को चौमासा कहते हैं। और शीत ऋतु अर्थात साथियों कौन सी सर्दी जो होती है ना, सर्दी, सर्दी ऋतु साथियों या शीत ऋतु, इसे सियाला कहते हैं, क्योंकि सर्दी और शीत में क्या आ रहा है, स आ रहा है, तो स सियाला में आ रहा है। यूनाला साथियों किसको कहेंगे, गर्मी ऋतु को भाई क्या है, यूनाला कहेंगे, इतना आप याद रखना। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न है कि सूर्य का उत्तरायण होने से मध्य प्रदेश में क्या परिवर्तन होता है, तो आप याद रखना सूर्य अगर उत्तरायण होता है ना तो मध्य प्रदेश में तापमान में वृद्धि होती है, और सूर्य अगर दक्षिणायन होता है, कैसा होता है, दक्षिणायन होता है, तो तापमान में साथियों क्या है, कमी होती है। ये अच्छे से याद रखना, उत्तरायण होना होगा तो तापमान में वृद्धि होगी और दक्षिणायन होगा तो तापमान में कमी होगी। अगला प्रश्न आपका कि सूर्य की किरणें कौन सी रेखा पर लंबवत पड़ने से मध्य प्रदेश में अधिक गर्मी पड़ती है? तो आप याद रखना कि सूर्य की किरणें साथियों कर्क रेखा पर बिल्कुल लंबवत पड़ने से क्या होता है साथियों, मध्य प्रदेश में गर्मी अधिक पड़ती है। मैंने कुछ देर पहले बताया कर्क रेखा कितने चौदह जिलों से होकर गुजरती है। प्रश्न है कि मध्य प्रदेश में अधिकतम तापमान वाला स्थान कौन सा है? तो आप याद रखिएगा गंजवा सौदा साथियों क्या है, मध्य प्रदेश में अधिकतम तापमान वाला स्थान है, जहां का टेम्परेचर सबसे ज्यादा साथियों मापा गया है। नेक्स्ट प्रश्न बनता है आपका साथियों, क्या अगले प्रश्न पर मैं आऊं, लेकिन उससे पहले आपको बता दूं कि साथियों अब आप हमारा ऐप जरूर डाउनलोड कर लें, जहां पर आपको हमारे पूरे पीडीएफ मिल जाएंगे। Tez Education ऐप डाउनलोड करें। प्रश्न है किस माह के समूह को प्रदेश में द्वितीय गर्मी ऋतु कहा जाता है? तो सितंबर अक्टूबर महीना जो रहता है ना भाई, सितंबर अक्टूबर माह का जो, जो है समय रहता है, इसे द्वितीय गर्मी ऋतु कहा जाता है। ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न है मध्य प्रदेश का सबसे कम तापमान कौन से स्थान पर रहता है? तो आप याद रखना कि सबसे कम तापमान जो है साथियों मध्य प्रदेश में कहां पर, शिवपुरी में साथियों रहता है। कहां पर? शिवपुरी में सबसे कम तापमान रहता है, इतना आप याद रखना। प्रश्न है कि मध्य प्रदेश में सर्वाधिक वर्षा कौन से स्थान पर होती है? तो आप याद रखना कि मध्य प्रदेश में जो सर्वाधिक वर्षा है यह साथियों कहां पर, पचमढ़ी में होती है। कहां पर होती है सर्वाधिक वर्षा? पचमढ़ी में होती है, इतना आप याद रखना। नेक्स्ट प्रश्न है आपका कि मध्य प्रदेश को वर्षा के आधार पर कितने भागों में बांटा गया भाई? वर्षा के आधार पर बताइएगा, वर्षा के आधार पर कितने भागों में बांटा गया? तो आप हमेशा याद रखना है वर्षा के आधार पर साथियों कुल चार भागों में बांटा गया। कितने भाई? चार भागों में बांटा गया वर्षा के आधार पर। नेक्स्ट प्रश्न बनता है कि निम्नलिखित जिला समूह में से कौन सा समूह है जो निम्न वर्षा वाले क्षेत्र के अंतर्गत आता है? किसके अंतर्गत? निम्न वर्षा वाले क्षेत्र के अंतर्गत कौन आता है भाई? तो भिंड, मुरैना और ग्वालियर, क्योंकि भिंड में सबसे कम वर्षा होती है, न्यूनतम वर्षा होती है, इस आधार पर आप इसका सही जवाब बता सकते हैं। प्रश्न बनता है न्यूनतम वर्षा वाला स्थान कौन सा है? न्यूनतम वर्षा वाला स्थान साथियों निम्नलिखित में से कौन सा है? तो आप हमेशा याद रखना कि जो न्यूनतम वर्षा वाला स्थान है साथियों वो है आपका कौन सा? भिंड है साथियों। कौन सा है? भिंड है। भिंड में भी कौन सा है साथियों? भिंड में भी गोहद है भाई। क्या है? गोहद। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट प्रश्न है कि मध्य प्रदेश में शीत ऋतु में लौटने वाले मानसून से होने वाली वर्षा को क्या कहा जाता है? तो आप याद रखना मध्य प्रदेश में शीत ऋतु में लौटने वाले मानसून से होने वाली वर्षा को साथियों मावठा कहा जाता है। क्या कहा जाता है? मावठा कहा जाता है। नेक्स्ट प्रश्न है कि मध्य प्रदेश में ऋतु संबंधी जानकारी जुटाने वाली जो वेधशाला है ना, ये कहां पर स्थित है? तो आप याद रखना ऋतु संबंधी जानकारी जुटाने वाली वेधशाला साथियों इंदौर में स्थित है। कहां पर? इंदौर में। अगला प्रश्न है मध्य प्रदेश का सर्वाधिक वर्षा वाला स्थान कौन से पठार में अवस्थित है? भाई कौन से पठार में है सर्वाधिक वर्षा वाला स्थान? तो आप याद रखना कि सर्वाधिक वर्षा वाला जो स्थान है साथियों यह आपका सतपुड़ा मैकल श्रेणी में। कहां पर भी? सतपुड़ा मैकल श्रेणी में आपका स्थित है। और सर्वाधिक वर्षा वाला स्थान कौन है साथियों? ये आपका पचमढ़ी। कौन है भाई? पचमढ़ी है। यहाँ पर एक सौ निन्यानवे सेंटीमीटर साथियों क्या है? वर्षा होती है। अगला प्रश्न है कि मध्य प्रदेश में शीत ऋतु का समय क्या होता है? तो आप याद रखिएगा कि मध्य प्रदेश में शीत ऋतु का जो समय है साथियों ये होता है आपका नवंबर से फरवरी। क्या होता है भाई? नवंबर से फरवरी। अगला प्रश्न है मध्य प्रदेश में दैनिक तापांतर, दैनिक तापांतर जो है कौन से महीने में सर्वाधिक होता है? बहुत प्यारा प्रश्न, तो आप हमेशा याद रखना कि दैनिक तापांतर जो है यह मार्च महीने में सर्वाधिक होता है। कब? मार्च के महीने में दैनिक तापांतर अधिक होता है। और दोनों मानसूनों से वर्षा भाई कौन से क्षेत्र में होती है? बताइए, दोनों मानसूनों से वर्षा मध्य प्रदेश के कौन से क्षेत्र में होती है? तो आप याद रखिएगा कि विंध्य प्रदेश में दोनों मानसूनों से साथियों क्या है? वर्षा होती है। अगला प्रश्न है कि मध्य प्रदेश के सर्वाधिक वर्षा वाले जिले युग्म आपको बताने, सर्वाधिक वर्षा वाले जिला युग्म कौन से हैं? तो आप याद रखना बालाघाट और मंडला है साथियों जो कि सर्वाधिक वर्षा वाले जिला युग्म है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है कि राज्य में ऋतु वेधशाला कौन से स्थान पर स्थित है? तो आप हमेशा याद रखना कि राज्य में जो ऋतु वेधशाला है साथियों ये इंदौर में स्थित है। कहां पर है? इंदौर में स्थित है। प्रश्न है कि मध्य प्रदेश में वार्षिक औसत वर्षा साथियों कितनी होती है? तो आप हमेशा याद रखना कि मध्य प्रदेश में जो वार्षिक औसत वर्षा है 100 से 125 सेंटीमीटर के दायरे में आएगी, क्योंकि 112 सेंटीमीटर औसत वर्षा साथियों क्या है मध्य प्रदेश में होती है। अगला प्रश्न है आपका कि मध्य प्रदेश में न्यूनतम वर्षा कहां पर होती है? अभी कुछ देर पहले मैंने बताया कि भिंड में होती है। कितनी साथियों? 55 सेंटीमीटर होती है। कितनी भाई? 55 सेंटीमीटर होती है। अगला प्रश्न है कि मध्य प्रदेश के किस भाग में अधिक वर्षा होती है? तो आप याद रखना, ये प्रश्न बहुत ही खास है प्यारे साथियों। आप याद रखना कि मध्य प्रदेश के साथियों पूर्वी भाग में क्या है, अधिक वर्षा होती है भाई पूर्वी भाग में, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न है कि मध्य प्रदेश में न्यूनतम वर्षा कहां पर? तो अभी देखा न्यूनतम वर्षा साथियों कहां पर, भिंड में होती है। कहां पर भाई? भिंड में होती है। प्रश्न है कि मध्य प्रदेश की जलवायु कैसी है? मध्य प्रदेश की जलवायु निम्नलिखित में से कैसी है? तो आप याद रखना मध्य प्रदेश की जलवायु साथियों मानसूनी जलवायु है। कैसी है? मानसूनी जलवायु है। नेक्स्ट प्रश्न है मध्य प्रदेश में सबसे ज्यादा वर्षा किससे होती है? तो आप याद रखना मध्य प्रदेश में सबसे ज्यादा जो वर्षा है यह दक्षिण पश्चिम मानसून से होती है। किससे होती है? दक्षिण पश्चिम मानसून से होती है। अगला प्रश्न है कि मध्य प्रदेश को कितने कृषि जलवायु क्षेत्रों में बांटा गया? कितने कृषि जलवायु क्षेत्रों में भाई मध्य प्रदेश को बांटा गया? तो आप याद रखना ग्यारह कृषि जलवायु क्षेत्रों में मध्य प्रदेश को बांटा गया है। प्रश्न बनता है कि मध्य प्रदेश में सर्वाधिक तापमान कहां पर अंकित किया जाता है? तो आप याद रखना कि मध्य प्रदेश में सर्वाधिक तापमान साथियों गंजवा सौदा में अंकित किया जाता है। कहां पर? गंजवा सौदा में। अगला प्रश्न है मध्य प्रदेश में कितने प्रकार की ऋतुएं पाई जाती है? तो कुछ देर पहले ही बताया कि मध्य प्रदेश में तीन प्रकार की ऋतुएं पाई जाती हैं, गर्मी, वर्षा और शीत ऋतु। नेक्स्ट प्रश्न है तापक्रम के आधार पर मध्य प्रदेश का जो अधिकांश भाग है वो कौन से तापीय वर्ग में भाई आता है? तो आप याद रखना मध्य प्रदेश का जो अधिकांश भाग है ना साथियों ये अति तापीय वर्ग में आता है। किसमें आता है? अति तापीय वर्ग में साथियों आता है, इतना आप याद रखिएगा। तो साथियों आज की इस क्लास में केवल इतने ही प्रश्न, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय महाकाल। पीडीएफ आपको हमारे Tez Education ऐप पर मिल जाएंगे। जी हाँ, Tez Education ऐप आप डाउनलोड जरूर करें, पूरे पीडीएफ आपको फ्री दिए जा रहे हैं, फ्री टेस्ट सीरीज भी वहां पर आपको मिल जाएंगी।